Very good afternoon to all. I am Ravika from SIMT Nakodar. बच्चे, हमने आज का जो टॉपिक करना है वो करना है टूल्स ऑफ फाइनेंशियल analysis. अगर जो हम बात करते हैं टूल फॉर फाइनेंशियल analysis, ये जो है पांच तरह के होते हैं। इसके अंदर जो है ट्रेंड analysis जो है वो आता है, then common size statement आती है, कंपैरेटिव स्टेटमेंट आता है, रेशियो analysis होता है, फंड फ्लो analysis होता है और कैश फ्लो analysis जो है वो इनमें पाया जाता है। ठीक है, तो अब बोलते हैं जो ट्रेंड analysis होता है वो क्या होता है। ट्रेंड analysis की अगर हम बात करते हैं, ये एक तरह की टेक्निक होती है जो कि बेस्ड होती है हमारे प्रीमिसेस में कि हमने कैसे जो है हमारे पास्ट जो है वो हमें इंडिकेट करता है कि फ्यूचर में क्या हो सकता है या क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हमें देखने को मिलती हैं। ठीक है, अब बोलते हैं ये जो है हमें क्या करता है, ये हमें डिफाइन करता है एक मैथमेटिकल टेक्निक जो कि हम अपने प्रीवियस या हिस्टोरिकल डाटा पे जो एक्चुअली हो चुका है उसके ऊपर हम अप्लाई करके अपने फ्यूचर की आउटकमिंग्स जो हैं वो क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। ट्रेंड analysis जो होता है ये इस रिस्पेक्ट में होता है कि इसमें ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सेम टाइम पीरियड पे जो है अलग-अलग डिफरेंट टाइम पीरियड्स को चेक कर सकती हैं। और ये जो ट्रेंड है ये सीरीज़ ऑफ इंफॉर्मेशन होती है जो कि हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट से ली जाती है और इसमें हम एनालाइज करते हैं ताकि हम कुछ मीनिंगफुल कंक्लूजन जो है वो निकाल सकें। फॉर एग्जांपल, चलिए इसे जो है हम एग्जाम्पल्स के साथ बाद में करेंगे, अभी हम इसका कॉमन कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, अगर हम कॉमन साइज स्टेटमेंट की बात करते हैं तो कॉमन साइज स्टेटमेंट जो होती है ये कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है जिसमें सारी की सारी चीज़ें जो है वो परसेंटेज में बताई जाती हैं और इसमें हम एक कॉमन बेस लेते हैं, जैसे कि टोटल एसेट्स हैं, टोटल लाइबिलिटीज़ हैं, टोटल सेल है। ठीक है, ये सारा जो है एक ही बेस रहेगा, बेस कभी चेंज नहीं होगा और इसे हम जो है कॉमन साइज स्टेटमेंट कहते हैं क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो हम कॉमनली लेते हैं। For example total asset, total liabilities या टोटल सेल्स। ठीक है, अब कंपैरेटिव स्टेटमेंट जो होती है ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। कंपैरेटिव का मतलब for example trend, trend means जो पिछले टाइम से क्या चलता आ रहा है, एक ट्रेंड जो कि हम फॉलो करते हैं। ठीक है, एक आइकन, ठीक है, उसे हम क्या बोल देते हैं, ट्रेंड। कॉमन साइज का मतलब क्या है, कॉमन जो हर किसी के लिए सेम रहती है। इसमें हम अ, कुछ बेसिक चीज़ों को कॉमनली लेके चलते हैं, इसलिए हम इसे कॉमन साइज स्टेटमेंट कहते हैं। फॉर एग्जांपल टोटल एसेट जो कि सेम रहेंगी, टोटल लाइबिलिटीज़ किसी कंपनी की वो भी सेम रहेंगी, ठीक है। और इसमें जो है टोटल सेल्स वो भी हमारी क्या रहेंगी, मोस्टली सेम ही रहेंगी। नेक्स्ट आएंगी कंपैरेटिव स्टेटमेंट। कंपैरेटिव स्टेटमेंट में जो है नाम हमें क्या सजेस्ट कर रहा है, जिसमें हम कंपैरिजन्स कर सकते हैं, इजीली कंपेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं अपनी कंपनी की, हम अपनी कंपनी को लास्ट ईयर और अब के ईयर के में जो है कंपेयर करेंगे कि हमने पिछले साल से प्रॉफिट अर्न किया है या फिर हमने जो है लॉसेज अर्न किए हैं। ये क्या है, हम कंपैरिजन कर रहे हैं। ये जो है within the same company ही होता है, या हम इसमें लॉन्ग पीरियड भी ले सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन जनरली कंपनीज जो हैं वो इसे यूज़ करती हैं ताकि वो अपनी जो है चीज़ों को पता कर सकें कि हमने जो है कैसे ये मीन्स हमारा जो है ट्रेंड कैसा रहा है, या हमने कंपैरिजन करते हैं वो खुद की ही परफॉर्मेंस को। फॉर एग्जांपल आप क्या करते हो, एक सेमेस्टर में आप अच्छे नंबर लेके आते हो तो दूसरे में आपका टारगेट क्या होता है कि मैंने पीछे सेमेस्टर से जो है ज़्यादा अच्छे नंबर जो हैं वो स्कोर करने हैं। That means क्या है, आप अपनी कंपैरिजन कर रहे हो, और कंपैरिजन जो है होता है वो हमेशा खुद से ही करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप अपनी कैपेबिलिटी जो है आप में डिफरेंट है, किसी और में डिफरेंट है, तो वो कंपैरिजन पॉसिबल तभी होता है जब हमारे पास पर्सन सेम लेवल का हो, ठीक है। तो ये जो है आप खुद को अपना लेवल बताते हैं। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, अब हम कंपैरेटिव स्टेटमेंट की अगर जब बात करते हैं तो इसमें ऑर्गेनाइजेशन जो है अलग अलग टाइम पीरियड पे ये बनाना प्रेफर करती है, और इसमें अलग अलग आइटम्स होती हैं, जैसे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट है जो कि हम एक कंपैरेटिव फॉर्म में बनाते हैं, और ये जो है किस फॉर्म में होती है, टेबल की फॉर्म में, और इसमें हमें जो है एक कंपैरेटिव व्यू जो है वो अलग-अलग पैरामीटर से दिया जाता है, यानी कि अलग-अलग टाइम पीरियड पे कि हमारी क्या परफॉर्मेंस जो थी वो रही है वो हमें पता चलता है। इसमें दो या दो से ज़्यादा टाइम पीरियड भी हो सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो है रेशो analysis. रेशो analysis जो होती है ये टेक्निक होती है जो कि हम ये जो है two is to one, three is to one, five is to four, ये इस फॉर्म में होती है। और रेशो analysis जो है ये एक टेक्निक है, ये क्वांटिटेटिव एनालिसिस होता है, क्वांटिटी में हम इसको मेजर करते हैं, और ये जो है टू कॉम्बिनेशन होता है या टू से ज़्यादा आइटम्स का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे हम डेट इक्विटी लेते हैं six is to four proportion में हमने देना है, वन is to to में देना है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, रेशो analysis है। इसमें जो है टू आइटम्स होते हैं, जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट ले ली या बैलेंस शीट ले ली या फिर इनकम स्टेटमेंट ले ली या फिर कैश फ्लो स्टेटमेंट ले ली। इसमें जो है हम इसे यूज़ करते हैं ताकि हम इवैल्यूएशन कर सकें अलग-अलग आस्पेक्ट्स को जो कि हमारी कंपनी के होते हैं। इसमें जो है हमारे पास ऑपरेटिंग या फिर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस होती है, जैसे कि एफिशिएंसी हो जाती है, लिक्विडिटी हो जाती है, प्रॉफिटेबिलिटी होती है, सॉल्वेंसी होती है, और ये हमें हेल्प करते हैं कि हम मैनेजमेंट में कैसे सर्टेन डिसीजंस जो हैं वो ले सकते हैं।
और नेक्स्ट जो है वो हमारे पास आता है कैश फ्लो analysis या कैश फ्लो analysis, ठीक है। ये जो होती हैं ये एक तरह की फंड फ्लो जो है स्टेटमेंट जो है वो बताती हैं, ठीक है। इसमें जो है हमें आ, ये हमें सोर्सेज बताता है कि हमने अपने फंड्स को यूज़ कहाँ पे करना है, स्पेसिफिक टाइम क्या होगा, ठीक है। इसके बाद जो है हमारे पास सिक्स पॉइंट आता है, वो आता है cash flow analysis. Cash flow statement जो होती है ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है जो कि आपको बताती है कैश या कैश इक्विवेलेंट्स जो हैं हमारे बिजनेस में वो कौन-कौन से हैं और वो जो है कैसे जो है इफ़ेक्ट करते हैं हमारे, या वो कैसे जो है उनका इफ़ेक्ट जो है वो कैसे हमारे कंपोनेंट्स में चेंज लेके आता है जो कि हमारे बैलेंस शीट के होते हैं, प्रॉफिट या लॉस अकाउंट के होते हैं। ये जो है हमें रीजंस देते हैं कि चेंज जो है वो हम कैश पोजीशन में कैसे ला सकते हैं और जो है हमारी टू बैलेंसेस में समटाइम जो है बिजनेस एंटिटी में जो है dates of two balance sheet जो है वो कैसे चेंज हो सकते हैं और उनके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है कैश या कैश इक्विवेलेंट्स क्या होते हैं। कैश होता है जो कि हमारे पास अवेलेबल होता है या मनी की फॉर्म में होता है। कैश इक्विवेलेंट्स होते हैं जो कि कैश के जैसे ही होते हैं जिसे आप जितनी जल्दी जो है मनी में कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर जो आप मार्केट में गोल्ड बेचना जाते हो तो वो बहुत जल्दी जो है वो कैश में कन्वर्ट हो सकता है, बट अगर जो आप हाउस प्रॉपर्टी या जो है कार्स वगैरह बेचने जाओगे तो उसको कुछ टाइम लगेगा, ठीक है। तो बच्चे ये जो थे ये हमारे टूल्स थे। कल हम जो है ट्रेंड analysis वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you class.